ओम नमस्षिवाय दोस्तों वेद और जोतिस को वेद चक्षु कहा जाता है दोस्तों चार मुख्य वेद है रिग वेद साम वेद आथर वेद याजुर वेद दुनिया भर का व्रमांड का ग्यान उसमें समाहित है आज हम बात करने जा रहे हैं लक्षमी पूझन की लक्षमी मिलता है लक्षमी की इस्तुती है बड़ी प्रभाव साली है और दोस्तों बड़ा ही मुख्य कारण है कि हर वेद का एक देवता है और एक ग्रह है अब रिग वेद के जो देवता है वो है ब्रहस्पति देव गुर्व ब्रहस्पति और जो इसके जो जो ग्रह है वह ब्रहस्पति जुपिटर और इसके जो देवता है वह अगनी देवता अब आपको करना ये है कि दिन में throughout the day Jupiter ब्रिहश्पती की होरा दिन में दो बार आती है आप कोई भी जोतिशी ये software या internet का सायता ले सकते हैं ये जानने के लिए कि दिन में एक एगंटे की ब्रिहश्पती की होरा कब आती है उस हौरा के दोरान उस हवर के दोरान आप रिग वेद के अंतरगत श्री सुक्त का पाठ करें इस पूरे श्री सुक्त का पाठ करें यदि किसी तर से आपको दिक्कत होती है पूरे श्री सुक्त का पाठ करने में तो इसके अंतरगत जो लक्षमी गायतिरी मंत्र है इस मंत्र का जाप करें दिन में ब्रहश्पती की हौरा का चैन करें उसमें रिगवेद के श्री सुक्त की रिचाओं का पाठ करें और इसके अलवा सामने कुछ अगनी प्रजोलित करें जैसे मैंने आपको बता है रिगवेद के जो देवता है वह है अगनी देवता दीपक प्रजोलित कर सकते हैं या कुछ कफूर आदी अगनी का ध्यान करते गहें अगनी को जोड़ लें और एक ब्रहश्पती का यंत्र जूपीटर का यंत्र जो है वह वह भी स्ठापिद करें आप देखेंगे इस कार्य में इस अनुष्ठान में आपको सर्थ प्रतीशत सफलता मिलेगी और लक्ष्मी आपसे प्रसंद होगी उसके फलिस्तुती में आता है अश्वदाई गौदाई धनधाई महाधने अश्वदेने वाली गाएं देने वाली आजकल तो नहीं चलते कारे करवाना चाहते हैं तो संपर करें हमारे महारिशी एस्ट्रोजी का सेंटर में मेरा नंबर है 950-359-6761 देखते रहे मेरे वीडियो महारिशी एस्ट्रोजी का सेंटर पे थैंक्स अलोट